यह वेलो हेलो वेल्कम दूट जैने के एड्यूएशन और आज के वीडियो में मैं ले के आया हूँ आप लोगों के लिए एक नोटिफिकेशन डाट इस डेलेटेड विद विद एम टेक इन डिफेंस टेकनलोजी आपको एक बड़े फोटो के माध्यम से यहां पर दिख भी कुछ विद वीडियो में क्या होगा इसके बारे में क्या-क्या को से रिए कोर्स किसलिए लॉंच किया गया वीजन है और किन्होंने कोलिबरेशन किया है कौन से स्पेसेलाइजिशन और कौन रोल यहां पर कौन सी ब्रांचे सथ यहां पर इंडोल कर सकते लोगों सारी यह जो course launch किया गया है वो defense technology को strong बनाने के लिए किया गया है, आत्म निर्भर भारत को support करने के लिए किया गया है, जो भी हम import करते हैं out of India से, ऐसे technology जो defense related हैं, rockets, missiles, whatever is that, उसको हम चाहते हैं कि इंडिया में ही बने और हमारी youth इस technology को, हमारी youth को इस technology से aware करा के, empower करके, हम जितनी भी यह चीज़े import कर रहे हैं, उस चीज़ को हम यहाँ पर इंडिया में ही बना सकें, यह vision है इंडिया का, so इसमें कौन-कौन सा collaboration, क्योंने collaboration किया है, यहाँ पर DRDO and AICT दोनों ने इसमें collaboration किया है, और एक पूरा एक proper चार सेमेस्टर का, एक proper आपको यहाँ पर M-Tech related subjects, credits and प as the profession, अनिल, डिसाहसर बुद्दे, जो की chairman है AICT के, दोनों ने मिलके virtually इस program को launch किया है, on the 8th of July, जो अभी 45 दिन पहले बीता है, okay, so यह बहुत ही important meeting रहा है, और बहुत ही famous भी हो रहा है, और आगे जाकि इस technology से related, और इसम-tech में बहुत बच्चे इंडोल भी करने वाले है, क्योंकि interest बच्चों का बहुत जादा देखने को मिल रहा है, okay, so यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि blue line में एक यह जो line दिखी गई है, that is initiating the defense technology education from reason to reality, मतलब जो हमारी सोच थी, जो हमारा reason था, उसको हमारा reality में लाके रख रहे हैं, यहार मैंने आपको अपने ICT के lecture में एक सारी देश ऐसे हैं, जिन्होंने अपने academics में, from the starting of their academic education, जो बच्चों के होते हैं, उसमें ही इस चीज़ को शामिल करके रखा है, include करके रखा है, तो India क्यों पीछ रहे, India तो वैसे भी इतना advanced or talented people है, उस चीज़ को हम utilize कर सकते हैं, और वो हुआ भी, और मैं इस news को जब specialization देखने को मिलेंगी, यहां पर देखने को मिलेंगी, कौन-कौन सी है, कैसे है, सब मैं आपको एकर करके यहां पर बताता हूं, so let's proceed, यहां पर आपको कुछ दो पोस्ट आपको यहां पर दिखा देता हूं, डियाडियो के दौरा एट और जुलाई को आपको देखने को म करेंगा, and Association of Indian Students की तरफ से भी यह डाला गया है, पोस्ट डाला गया है, and that is the AICT launches, the MTEK in Defense Technology, जो एक्शली बच्चों के बहतरी future के लिए काम करेगा, ठीक है, बहुत सारे students है, बहुत सारे यूथ हैं, जिनको इसमें इंट्रेस्ट बहुत है, इसमें इंट्रेस्ट बहुत ह गया है, जो कि आपको आने वाले समय में बहुत हेल्फूल होने वाला है, आप देख सकते हो कि DRU, that is a Defense Research and Development Organization, and All India Council for Technical Education, that is AICT, दोनों ने मिलके, theoretical experimental knowledge, skill and the aptitude in the various defense technology areas, इनको ध्यान में रख के विए पूरा कोर्स बनाया है, प्रॉपरली, तो मैं भी ब्रॉशर के माधियम से आपको दिखाता हूँ, जस्ट थोड़ी दे रुकिए, तो इसमें कौन-कौन से institute सामिल होने वाले है, all the IITs, all the NITs, as well as the private colleges, AICT approved है, all are going to enroll in this, और यहाँ पे main जो focus रहेगा, वो engineers को अपने केरियर में defense technology के related improvisation कराना, और उनको aware कराना, बहुत important है, okay, so interested students, यहाँ पे enroll भी कर रहे हैं, 2021-22 के लिए, यह course आपको देखने को मिल जाएगा, आप website पर जाके check कर सकते हैं, और यदि आप चाहते हैं कि मैं बना के बता हूँ, तो मैं यहाँ पे और वीडियो आपको यहाँ पर बता भी दूँगा, so आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसलेबी पोर M-Tech in Defense Technology Guidelines आपको देखने को मिल जाएगा, प्रॉपरली तरीके से 95 पेज़ेस का, 95-96 पेज़ेस का यहाँ पे ब्रॉशर बनाया गया है, प्रॉपरली प्लान है, तभी यह लांच किया गया है, ओके, so यहाँ पे आप देख सकते हो कि बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगे, the first of all, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, what is the main introduction related with this, किस तरीके से यहाँ पे collaboration हुआ है, need for M-Tech, Defense related, M-Tech क्यों ज़रूरी है, उसके बारे में बताये गया है, और मैं आपको यहाँ पे लेके चलता हूँ, program का objective क्या है, तो program का जो objective है, यह actually है post graduates related, जो उनको theoretically experimental knowledge दे सके, skill and aptitude जो defense technology से related है, system को strong बना सके, ठीक है, main vision यही है, आतमे निर्वा भारत, तो हम वही सोचके और वही कलपना करके हम आगे बढ़ रहे हैं, चाहते हैं कि जो भी हमको manpower मिले, वो skilled manpower मिले, हमारे जो seniors के साथ हम interactions बढ़ा सकते हैं, और यह जो program है आने वाले समय में, बहुत सारे, आप ऐसा कह सकते हो कि, out of, out of India, जो बहुत सारे country के, जो delegates होते हैं, या defense related, जो वहाँ पोस्ट होती है, उनसे aware कराना, ठीक है, और defense related, जो बड़े-बड़े post में, लोग बैठी हुए हैं, वो यहाँ पर आके seminars conduct करें, so that India के जितने भी organizations आपको देखने को मिलेंगे, वो मैं आपको बता देता हूँ, पूरे program की outcome यहाँ पर देखने को मिलेंगे, attributes properly तरीके से बतायों गया है, acquire the technical and competence and the comprehensive knowledge and the understanding, the methodology and the technology association, land, air, naval defense system, मलब land, ठीक है, जो army, air and the naval defense system, apply the knowledge to identify, formula, analyze, complex engineering problems, तो बहुत सारी चीज़ हैं, जो आपको देखने क मिलती है, जहाँ पर इंजिनियर की requirement है, तो लोग कहते हैंने के इंजिनियर में opportunity, बहुत सारी opportunity और भी बढ़ चुके हैं, भाई, यहाँ पर आपको चार semester के program देखने को मिलेंगे, और total मिलाके 80 credits यहाँ पर देखने को मिलेंगे, और जो 6 specialization है, वो आप देख सकते हैं, the first is the combat vehicle engineering, ठीक है, जो हमारे लडाकू, जो वेहिकल होते हैं, जो आप movies बगरा में देखते हो, ठीक है, उन से related, aerospace technology, novel technologies and communication system की किस तरीके से हम जो बाहर की जो missiles बगराई, इंडिया के अंदर, इंडिया की periphery के अंदर आई, तो हम उसको कैसे recognize कर सके, पंडू भी बगरा से हैं, त कर सके, तो बहुत सारी ऐसी technology, new and new technologies, आपको यहाँ पे improvisation कराने के काम आएंगे, ठीक है, और यहाँ पे direct energy technology हो गया, high energy materials technology हो गया, तो बहुत सारी advance, यहाँ पे engineering आपको देखने को मिलेगी, जो हमने अभी बस के वा सुनी है, वो इसको बच्चे आप फील भी कर पाएंगे, तो ultimately आप सोच समझ सकते हैं कि यहाँ पे कितनी सारी improvisation आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, और देखी proper तरीके से course के code हैं, mtech के credits हैं, कितने समय के लिए चलेगा, तो properly तरीके से यहाँ पे अच्छे तरीके से बताया गया है, और specialization के बारे में बताया दिया गया है, चा समय के लिए चलेंगे सब कुछ बताया हुआ है, तो you can check it out, बहुत ही proper तरीके से यहाँ पे well established यहाँ पे यह ब्रॉचर बनाया गया है, यहाँ पे eligibility criteria देख सकते हैं, कि all the branches are included, जैसे कि मेरी branch है electrical engineering तो भीया अपने लिए भी है, अपने लिए क्या बनलब यहाँ पे हर branches यहा यहाँ पे include किया गया है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी, and some guidelines and also provided there, जो भी बच्चे यहाँ पे enroll करना चाहते हैं, और आगे यहाँ पे पढ़ना चाहते हैं, mtech करना चाहते हैं, courses को, courses के लिए enroll करना चाहते हैं, उनसे related guidelines दी वे, तो आप चाहते हों कि इनसे related वे में कुछ properly वीडियो बनाओं और अच्छे तरीके से आपको समझाने के लिए ऐसे कई notification लाओं, तो please मुझे comment section पे जरूर बताईएगा, मैं चाहता हूँ कि आप लोगों को ऐसी चीज़ों से aware करा सकूं, क्योंकि जरूरी नहीं है कि एक particular field म में जाना जरूरी, बहुत सारी opportunities को आपको देखना, widespread opportunities अप खुल रही है, so आपको इन सब के बारे में aware भी रहना चाहिए, so I wish कि ये जो पूरा वीडियो है, जो मैंने आप लोगों के लिए लिए है, I wish कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा, so please इस चैनल को subscribe कर दिजे, और ऐसी कई वीडियो के लिए आप बेल आइकन को प्रेस कर दिजे, so that you can, you can notify by these videos, okay, so best of luck, best wishes, तो जो भी बच्चे आगे defense technologies में जाना चाहते है, तो उनके लिए बहुत opportunities है, so congratulations guys, और अच्छे से इस पे, और भी आप कुछ नोड़ वीडियो चाहते हो, तो मुझे कमें सेक to work for this, okay, so bye-bye, take care and best wishes.